हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू हरिती स्टडी हब तो आज का जो मारा टॉपिक है एसपी डॉटनेट के अंदर वो है हमने मास्कड एडिट को कैसे यूज करना है तो यह बेसिकली एक ऐसा कंट्रोल है जो हमें एजक्स की टूलकिट के अंदर अविलेबल होता है तो काफी यूजफुल जो है कंट्रोल है इससे आप किसी भी टेक्स बॉक्स की जो वैल्यू है जो हम एंटर करना चाते हैं उसको रिस्ट्रेक्ट कर सकते हैं तांकि यूजर उसके इलावा किसी और टाइप की वैल्यू जो है टेक्स बॉक्स के अंदर जो है एंटर ना कर पाए तो बेसिकली यह मेरे पास एक रनिंग एक्जामपल है पहले मैं इसकी आपको वर्किंग बता दूँगा फिर आपको बताऊंगा कैसे आप मास्ट एडिट एक्स्टेंडर कंट्रोल को यूज कर सकते हैं और इसके बार में जो नेक्स्ट वीडियो टुटोरियल मैं अपने चैनल के उपर अपलोड करूंगा उसमें मैं बताऊंगा कैसे आप मास्ट एडिट एक्स् एक्सटेंडर कंट्रोल टू रिस्टरिक्ट टेक्स्ट इन टेक्सट बॉक्स यूजिंग aax.net शी शार्ट तो चलिए यहां पर जो टेक्सट बॉक्स है यह नॉर्मल टेक्सट बॉक्स है और इसके उपर मैंने मास्ट एडिट एक्सटेंडर जो है वह अपलाई किया हुआ है जैसे इस example के अंदर मैंने पूछा है कि enter your अधार नंबर user से अब मुझे पता है कि अधार नंबर के जो number of digits हैं वो 12 से कम नहीं हो सकते और जो सारे digits हैं वो numeric ही होगे तो इसलिए मैंने इसको ये उपर जो है text box के उपर जो है masking की हुई है जैसे ही मैं इसके उपर click करूँगा तो आप देख सकते हैं मेरे पास एक line available हो रही है इस line का मतलब है कि मैंने इसके उपर जो है restriction लगाई हुई है कि जो मैं अधार का number जैसे यहाँ पर enter करता हूँ तो जैसे ही मैं 12 digits enter कर देता हूँ मेरी जो lines थी वो पूरी complete हो चुकी है तो अगर मैं यहाँ पर किसी alphabet को enter करने की कोशिश करता हूँ तो वो alphabet यहाँ पर type नहीं होगा अगर मैं यहाँ पर कोई special symbol को type करने की कोशिश करता हूँ तो वो भी टाइप नहीं होगा क्योंकि मैंने इस टेक्स बॉक्स के उपर जो है मास्किन की हुई है तो चलिए 12 डिजिट एंटर कर लेते हैं जैसे हमने 12 डिजिट एंटर किये तो यह मेरा जो मास्किन वाला कंट्रोल है उसने अपना काम कर दिया है तो चलिए इसको submit करते हैं और आप देख सकते हैं यहां पे मेरे पास जो है your date of birth is sorry यहां पर जो date of birth और यहां पर आप अधार नमबर लिख सकते हैं तो इस तरीके का जो project है आपने कैसे जो है complete करना है वो आज मैं आपको बताऊंगा तो चलिए इसको stop कर देते हैं और अपनी जहां पर कोडिंग में मिस्टेक होई है वहां पर लिख देते हैं यूर अधार नमबर इस टेक्स बोक्स वन चलिए इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूं और यहां से फाइल न्यू और यहां से वेबसाइट एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुबात करते हैं यहां से सी शार्ट यहां से आपने जो फ्रेमवर्क यूज़ करना है वो है 4.6 यहां 4.5 यूज़ कर सकते हैं आप asp.net empty website और यहां पर आपने जो अपना प्रोजेक्ट है उसकी location प्रोवाइड करनी है कि आपके computer के ओपर जो आपका website है उसका सारा source code जो है कहां पर save हो तो यहां पर मैं लिख जेता हूँ masked edit ajaxasp.net चलिए ok के ओपर क्लिक करते हैं और जैसे ही मैं ok के ओपर क्लिक करूँगा आप देख सकते हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो create हो चुका है solution explorer के अंदर तो चलिए इसके ओपर right क्लिक करते हैं add करते हैं एक blank web form तो यहां से मैं select हूँँगा web form आप चाहें तो यहां प अगर मैं default name ही running देता हूँ और इसको add कर देता हूँ अपने project के अंदर तो आप देख सकते है student friends जो मेरा project का web form है वो create हो चुका है तो चलिए इसके design view के अंदर चलते हैं और यहां पर सबसे पहला control जो मैं use करूँगा वो है label control तो toolbox में से label control के ओपर double click करते हैं तो double click करने स जो label है वो मेरा web form के ओपर आ चुका है तो चलिए इसकी जो properties है वो उसके अंदर changes कर लेते हैं तो सबसे पहली जो property है वो है text property तो यहां पर मैं लिख देता हूँ हरिती study hub तो यह text जो है मैं just channel की promotion के लिए use कर रहा हूँ आप चाहें तो अपने according to text type कर सकते हैं friends students अगर आपने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया तो जल्दी से इसे subscribe कर लें क्यूंकि daily मैं video tutorial जो है programming के related upload करता रहता हूँ तो आपको काफी help मिलेगी programming सीखने और समझने में आप project की heading बताने के लिए तो यहाँ पर मैं लिख लिए text के अंदर मैं लिख देता हूँ restrict और मास्क दी टैक्स बॉक्स यूजिन मास्क एडिट एक्स्टेंडर इन एस्पी डॉट अट सी शाप तो चलिए अब मैं आपको बता दूँ के बेसिकली जो मास्क एडिट एक्स्टेंडर है वो क्या work करता है तो यहाँ पर आप इसकी definition देख सकते हैं मास्क एडिट एक्स्टेंडर एसपी डॉट एक का एक एक्स्टेंडर कंट्रॉल है जिसको हमadem OUT के साथए कर सकते हैं कांगे हम जो भी टैक्स बॉक्स के अंदर टैक्स को करना और उसको रेस्टिक्ट कर सकें कि कि किस त्रिके की वैल्यू हम चाहते है यूजर एंडर कर पर्टिकुलर टाइप के जो करेक्टर है उसी को एंटर कर पाए तो यह प्रॉपर्टीज है हमारे पास एजेक्स टूल्खित के अंदर जो मास्क एडिट एक्सेंडर है सबसे पहले हमने मास्किंग करनी है हर करेक्टर जिसको नुमेरिक बनाना चाहते हैं उसके लिए हम मास्क के अंदर नाइन यूस करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने 12 नाइन से यूस की है मतलब हर एक करेक्टर के लिए 9 कहने का मतलब यहां पर एक नुमेरिक thee यहां पर एक नुमेरिक वैलिए मतलब बारह गग्दर से एंटर कर सकता है user text box के अंदर और वो 12 जो character होंगे वो number की होंगे क्योंकि मैंने mask टाइब जो है वो number use करना है तो आप चाहें तो message data tip को भी true कर सकते हैं error tool tip को भी enable कर सकते हैं और target control हमने जिसके उपर जिस text के उपर जो है text box के उपर यह apply करना है तो चलिए इसको continue करते हैं अपने project को तो यहां से मैं for colors का chain कर देता हूं अब हम यहां पर एक table insert करते हैं यहां से table insert करेंगे two rows two columns cookie के ओपर क्लिक करेंगे तो चलिए इसको थोड़ा सा resize कर देते हैं अपने table को यहां पर मैं लिख देता हूं your अदार number तो चलिए यहां पर एक text box को enter करते हैं यहां पर मैं text box को insert कर देता हूं अपने waveform के ऊपर अब हमने यहां पर एक button यूज करना है तो button यूज कर लेते हैं यहां पर तो button का जो text property है उसके अदर मैं लिख देता हूं submit आप चाहें तो जो background color है इसका वो भी आप change कर सकते हैं यहां से अब हम पूरे इस table को select करेंगे और यहां से आप उसका background color change कर सकते हैं तो इसकी properties के अंदर border property है उसके अंदर आप one enter करके इसकी जो lines को ठिक कर सकते हैं अब हमने यहां पर एक label यूज करना है last में जब हम submit करवाएंगे तब हम अधार number को यहां पर display करवाएंगे तो इसकी text property को अभी के लिए हम blank कर देते हैं चलिए यहां पर हमने अब mask edit extender को क पहले मैं यहां पर आप बता दूँ मैं जो toolkit use कर रहा हूं Ajax की वह है 15.1 तो जब भी आप Ajax को यूज करें तो सबसे पहला जो control आपने यूज करना है वह है script manager तो script manager से आपकी जो Ajax के related files होंगी जो भी classes required होंगी वह सारी available हो जाएंगी तो script manager को सबसे पहले use करें उसके बा control है आपको मैं एक बार दिखा दूँ मास्क एडिट एक्स्टेंडर उसके बाद कल जो video tutorial में upload करूंगा होगा mask edit validator चलिए इसको apply कैसे करना है यहां पर click कीजिए और यहां से आप उसको देख सकते हैं mask edit extender को और इसके ok के ओपर click कीजिए ऐसा करने से आपका जो mask edit extender है वो इसके ओपर apply हो चुका है text box के ओपर अब हमने जो है उसके attributes के अंदर changes करनी है source code के अंदर जाईए यहां पर आप देख सकते हैं मेरा mask edit extender जो है visible हो चुका है तो यहां पर आपने जो century लिखा हुआ है इसको delete करके यहां तक delete कर देना है last यहां तक target control तक इसको delete कर देना है और यहां पर अपनी properties के बारे में लिखना है पहले mask लिखेंगे और इसके अंदर जो है 12 999 लिखेंगे 5 6 7 8 9 10 11 12 चलिए mask type जो कर देते हैं काफी different तरह के मारे पास mask type है और इसमें से हम use करेंगे number चलिए अब हमने यहां पर message tool tip को own करना ह इसको true कर दें इसके बार में हमने error tool tip को enable करना है इसको true कर दें तो आप देख सकते हैं हमारी property जो है वो set हो चुकी है mask एडिट एक्स्टेंडर की target control ID भी set हो चुका है mask भी set हो चुका है mask type भी हो चुका है set और यहां पर message validator भी use हो चुका है और error tool tip भी enable हो चुका है तो चलिए अब हम हमारा project जो है बिलकुर ready है इसको run करके लिखते हैं submit के ओपर coding रह गई है वो भी कर देते हैं तो यहां पर मैं लिख जाता हूं label three dot sorry label three dot tax is equal to your adar number is और value जो लेंगे हम वो लेंगे text box one से उसकी text properties है चलिए जो coding है वो भी हो चुकी है simple सी coding की है मैंने अब अब इस project को run करके देखते हैं तो देखिए student friend जो मेरा project है वो run हो चुका है तो चलिए इसकी working एक बार देख लेते हैं कि सही work कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो यहां पर मैं जैसे enter करूंगा आप देख सकते हैं मेरे पार फिर से एक line आ चुकी है 12 characters की तो यहां पर मैं only numeric value ही enter कर पाऊंगा और जैसे ही मैं 12 characters enter कर देता हूं उसके बार में अगर मैं खोशिश भी करूं अपनी number of characters enter करने की तो वो मैं नहीं कर सकता क्योंकि मैंने इसकी जो number of characters है वो restrict किये है 12 और जो value की type है वो numeric की enter कर पाएंगे आप चलिए जैसे ही मैं submit के ओपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं मेरे पास जो है message आ चुका है your adhar is और उसके बार में आपका अधार number तो इस तरीके से जब भी आपको मालूम हो के इस तरीके की value ही user को enter करने के लिए restrict करना है तो उस case में आप masked edit extender को use कर सकते हैं तो friends अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए और अगर कोई आप idea मेरे साथ share करना चाहते हैं तो वो comment के तुरू कर सकते हैं तो अपनी feedback जरूर दीजिए मुझे comment जरूर कीजिए इससे आपके हमारे चैनल के भी इस communication जो है वो link बन जाएगा तो friends काफी sport मिल रहा है आपका काफी mails मुझे मिल रही है तो अगर आपके वो किसी भी project में कोई problem है तो उसको आप मेरे साथ share कर सकते हैं मैं पोशिश करूँगा उसको उसका reply आपको करूँ solution आपको बेजूँ और इसी तरिके से video tutorial में upload करता रहूंगा और चैनल के उपर तो friends अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बढ़ी है video tutorial जो मैं daily upload करता रहता हूँ काफी help मिलेगी आपको programming सीखने और समझने में तो thanks friends इसी करता हूँ